अच्छे और मजेदार news Hindi में देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में रहे बेल आइकॉन को दबा दीजिए। करीब 10 महीने से एक दूसरे से अलग हुए रणबीर कपूर और कटरीना कैफ के बीच की दूरियां और खामोशी की खबरें आज भी सुर्खियां में बनी रहती हैं। वोग BFFS talk show की अगली गेस्ट kareena kapoor khan से होस्ट ने जब यह सवाल पूछा कि अगर वह कटरीना कैफ और रणबीर कपूर के साथ अगर लिफ्ट में कुछ देर के लिए बंद हो जाएं तो वह क्या करेगी, इस सवाल के जवाब में kareena kapoor के मुंह से तुरंत निकला, अगर ऐसा हुआ तो मैं खुद को मार डालूंगी। खैर, हम जानते हैं बेगम kareena kapoor pataudi को इस तरह की किसी भी बात का सामना करना पड़े तो वह इसे अपने मजाकिया अंदाज में बखूबी निपट सकती हैं। एक समय था जब कटरीना रणबीर के साथ रिलेशनशिप में थी, तब करीना कटरीना संग खूब नजर आती थी और दोनों अच्छा समय भी बिताते थे। लेकिन कैट रणबीर के ब्रेकअप के बाद करीना और कटरीना ने भी आपसी दूरियां बढ़ा ली। साल 2013 की बात करें तो करण जौहर के शो कॉफी विद करण के शो पर भी करीना रणबीर को कटरीना के नाम से छेड़ती नजर आई थी और यही नहीं, उन्होंने कटरीना कैफ को भाभी तक कह डाला था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और कमेंट में अपने सुझाव दीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।